Hello everyone, welcome back to my channel Achievementinall. मैं हूं आपके साथ नम्रता। कैसे हो आप लोग? आशा करती हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अभी शाम के तीन बज रहे हैं, मेरा पवित्र रिश्ता शुरू होने वाला है, तो दो घंटा तक ये चलता है, तो मैं अपना समय बिल्कुल भी बर्बाद नहीं होने देती हूँ। और ये नया ट्रिक मैंने इधर से सीखा है कि इस दो घंटे के दौरान या तो मैं अधिक से अधिक कपड़ा आयरन कर लेती हूँ या फिर कुछ कटिंग करके रखती हूँ, मैं स्टिचिंग कर लेती हूँ। क्योंकि इस जो आपका फेवरेट सीरियल होता है उस समय आप सोचिएगा कि मैं कुछ काम निपटा लूँ, नहीं हो पाता है, उस पर ध्यान देकर देखना होता है। तो मैं इनके शर्ट पैंट को आयरन आयरन करने का सोच रही हूँ। सोच रही हूँ कि एक घंटा मैं शर्ट पैंट या कपड़ा कुछ भी आयरन कर लूँ, एक घंटा कुछ स्टिचिंग कर लूँ, देखती हूँ क्या हो पाता है। और बाबू अभी सोकर उठा है तो आप देख रहे हैं पैंट खोल के दौड़ रहा है, तो दस पंद्रह मिनट बीस मिनट में बच्चे को भी बिल्कुल इसी तरह फ्री उसके मन पर दौड़ने के लिए छोड़ देती हूँ। आराम से अपना मन से खेलिए जो खेलने की इच्छा हो। और यहाँ पर मैं आयरन कर रही हूँ। आयरन में काफ़ी समय लगता है क्योंकि बिल्कुल क्रीच बैठा कर आयरन करना होता है, बिल्कुल दबाकर। और इधर से मैं ही कर रही हूँ, मैं बिल्कुल आयरन करने वाले को नहीं दे रही हूँ। अगर मेरे पास समय है तो मैं घर में ही उस काम को करती हूँ। ये ज़्यादा महानता की बात नहीं होती है हर चीज़ में पैसा लगाना, तो इतना मेहनत तो मैं कर ही लेती हूँ। इस समय तक बैठी ही रहती थी। देखिए इस दौरान जो है ऐड आपका आता है या और भी कुछ होता है तो आप पढ़ने लिखने का काम नहीं कर सकती हैं। तो बेहतर यही है कि अगर आपका फेवरेट सीरियल चल रहा हो तो उस समय आप कुछ ऐसा काम करें कि आपका दोनों काम हो, किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस भी ना हो और आपके मन में ये फीलिंग्स भी ना आए कि मेरा समय ख़राब हो रहा है या बर्बाद हो रहा है। तो तीन से पाँच मैं सीरियल देखती हूँ। इस दौरान मैंने जितना प्रेस किया किया, कुछ कटिंग करके भी मैं रखी हूँ, तो एक छः से सात भी मैं थोड़ा सा सीरियल में समय देती हूँ। अगर कोई एग्ज़ाम वगैरह नज़दीक आ जाएगा या और भी कोई काम आ जाएगा तब तो मैं कुछ सीरियल को छोड़ दूँगी, लेकिन अभी फ़िलहाल क्या करना है, अभी कुछ विशेष नहीं है, तो बस यही करती हूँ। छः से सात भी देखती हूँ तो उस समय भी कुछ ना कुछ कर ही लेती हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर आयरन करूँगी इनके शर्ट पैंट में, उसके बाद फिर आ, किचन चलूँगी। आज काफ़ी टेस्टी चीज़ बनाने वाली हूँ मैं, और एक बिल्कुल नए तरीके से। आप लोग आप लोगों में से कई लोग बनाते होंगे, बनाए होंगे, लेकिन मैं बिल्कुल नए तरीके से आज बनाने वाली हूँ, तो उसको भी आपके साथ शेयर करूँगी। और आप लोगों में से जो भी मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, कमेंट कर बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है। और यहाँ पर देखेंगे आप लगभग साढ़े चार हो गए हैं और यहाँ पर मैंने कुल तीन शर्ट और दो पैंट में आयरन किया है। इसके बीच में मैं उठती भी रही बार बार बाबू के लिए दूध, चाय, पानी, बॉर्नविटा, अपना भी चाय, सब कुछ होते रहता है। एक तरफ बैठकर आप कोई काम नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे किस तरह से मैंने क्रीच बैठा कर काफ़ी मेहनत लगता है करने में, लेकिन किसी चीज़ को आप रोज़ करिएगा तो आपकी आदत सी बन जाती है। एक रोज़ धुलाता है, मैं दो रोज़ आयरन करके रख देती हूँ। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ गोदरेज मैंने किस तरह से आ, सारी चीज़ों को रखा है। और जो पुराना वाला गोदरेज है मेरा, जो हॉल में गोदरेज मैंने रखा है, तो डेली वियर का जो भी कपड़ा होता है मैं उसी में रखती हूँ।
ताकि और ताकि बार बार सामने से खोल के ले ले जो भी मन हो। तो चलिए पहले मैं आपको गोदरेज दिखा देती हूँ। ये देखिए, इतना शर्ट पैंट वगैरह तो मैं आयरन करके रख चुकी हूँ और भी बाकी बचा हुआ है। तो वही है ट्रिक, एक दिन में ये एक पहन, पहनते हैं, धोते हैं और मैं दो करके रख देती हूँ। तो इस तरह मेरा मेरा कपड़ा जमा भी नहीं होता है, समय भी निकल जाता है और ऊपर में मैंने अपना रखा हुआ है, अपना भी मैं आयरन कर करके जो नहीं पहनती हूँ रख देती हूँ। कॉटन का सूट वगैरह अभी तो ठंडा में नहीं पहनने का मन करता है तो उसको ऊपर रखा है। अब चलिए आपको किचन लेकर चलती हूँ। अब लगभग यहाँ सवा पाँच हो गया है, मेरा सीरियल ख़त्म हो गया है, मैंने झाड़ू लगा दिया, संझा दिखा दिया है। अब यहाँ पर देखेंगे मैंने पनीर को क्यूब्स में काट कर उसमें थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च पाउडर और एक स्लाइस नींबू निचोड़ कर सबसे पहला काम मैंने वही किया है, उसको उधर रख दिया है। और इधर मैंने खड़ी गरम मसाला जो दालचीनी होता है, बड़ी इलायची, लौंग, ये सारी चीज़ों को ले लिया है। लौंग दो तीन पीसी है और थोड़ा किशमिश है, थोड़ा ये बादाम है और थोड़ा सा काजू है, इसको लिया है। और इधर तीन बड़े साइज़ का प्याज लिया है, थोड़ा सा लहसुन है, एक पूरा जो लहसुन आता है वो पूरा लिया है, लाल चार टमाटर है बड़े साइज़ का और तेज़पात हींग है। ये दो मसाला इन्होंने लाया है, लेकिन दोनों में से एक भी शाही पनीर मसाला नहीं है, लेकिन मैं ऊपर वाले को यूज करूँगी क्योंकि वो चिली पनीर मसाला है। ये एक बटर है, वो डेली यूज का मसाला है जिस पर मैंने बटर रखा और थोड़ा सा जीरा लिया है। अब मैं यहाँ पर प्याज को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लूँगी और विश्वास कीजिएगा कि अगर आपके पास पनीर कम भी है तो इसका ग्रेवी इतना टेस्टी होता है कि आप पनीर भूल जाएंगे, खाना ग्रेवी ही खाने लगेंगे। मुझे तो भाई बहुत पसंद आया। तो यहाँ पर अब मैंने कढ़ाई को गर्म कर दिया है, यहाँ पर पनीर रख दिया है। थोड़ा मैं जूम कर लेती हूँ, आपको बड़ा करके दिखाती हूँ। अब इस पर मैंने सरसों तेल तेल डाला है, तेल थोड़ा कम ही डाला है, आप चाहें तो ज़्यादा डाल सकते हैं, आप चाहें तो घी का भी यूज कर सकते हैं बटर की जगह पर। अब तेल पकने पर मैंने हींग डाला, उसके बाद मैं तेज़पात डालूँगी और जब हींग तेज़पात पक जाएगा तो मैं इसके बाद ड्राई फ्रूट्स डालूँगी। किशमिश को छोड़कर सारे ड्राई फ्रूट्स को मैं डाल दूँगी। अभी यहाँ पर मैंने खड़ी गरम गरम मसाला डाला और किशमिश को छोड़कर सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल दिया। थोड़ा सा वो जब पक गया तो फिर मैंने लहसुन को डाला। लहसुन और काजू बिल्कुल जुड़वा भाई की तरह लग रहा है। और उसके बाद मैंने प्याज डाला। प्याज लगभग फोर्टी परसेंट पक जाए तो फिर आपको क्या करना है, टमाटर डाल देना है। और टमाटर के डालते ही उसी में नमक और हल्दी डालकर प्याज ये टमाटर को भी सॉफ्ट होने देना है। जब दोनों सॉफ्ट हो जाएगा तो ठंडा होने के बाद क्या करना है, वो जो तेज़पात था उसको चून कर निकाल देना है और सारे मसाले को मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। इधर मैंने जो डेली यूज मसाला था वो और कश्मीरी मिर्च पाउडर पानी में फूलने डाल दिया है। आप लोग जानते हैं मैं कोई भी मसाला यूज करती हूँ पानी में भिगो कर काफ़ी टेस्टी बनता है उससे। और अब यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर भी उस मसाले में डाल दिया है।
अब इसको ये अच्छी तरह से पक गया है। अब मैं इसको इससे तेज़पात निकाल लूँगी। ये देखिए मैंने थाली में निकाल लिया है और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। यहाँ पर मैंने कर लिया है और कढ़ाई को मैंने धुला नहीं है क्योंकि अब इसी में बटर मुझे डालना है। आप बटर की जगह पर शुद्ध घी का भी प्रयोग कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने धोया नहीं। अब यहाँ पर मैं बिल्कुल बटर डाल दूँगी, एक बड़ा स्लाइस काट कर। ये देखेंगे आप, डाल दिया। और जब ये बटर पिघल जाएगा तो इसमें मैं डालूँगी जीरा और लाल मिर्च, जितना आप तोड़कर दो तीन लाल मिर्च डाल सकते हैं। और जब वो पक जाएगा तो ये जो मसाला मैंने निकाल कर रखा है इसको डालूँगी। और उधर जो आप मेरा मिक्सी देख रहे हैं उसमें जो भी मसाला है उसको मैंने उसी तरह रहने दिया है, क्योंकि जब रस डालूँगी पनीर में तो उसी मिक्सी के मसाले को धोकर वो रस इसमें डाल दूँगी। अब ये बटर चूँकि इतना झाग निकल रहा है कि दिख नहीं रहा है, लेकिन जब जीरा और लाल मिर्च पक जाएगा तो फिर मैं ये डाल दूँगी जो मैंने अभी मसाला तैयार किया था उसको। और अगर आप इसमें कोई मसाला अभी भी नहीं देते हैं तब पर भी ये खाने में इतना टेस्टी लगता है कि पूछिए मत। लेकिन मैं ये सारे मसाले को डालूँगी। इसी में मैंने वो जो पनीर मसाला था उसको डाल दिया है। उसके बाद जब ये एक उबाल इसमें आ जाए, थोड़ा और पानी डालकर मिला दूँगी। नमक ऑलरेडी मैंने पनीर के क्यूब्स में भी डाला हुआ है, इसमें भी डाला था, इसलिए नमक ज़्यादा नहीं डालना है। ज़्यादा नमक होगा तो फिर स्वाद एकदम अलग सा हो जाएगा। और जब इसमें एक उबाल आ जाएगा फिर मैं जो ये कटोरे में मसाला डाली हूँ इस मसाले को डाल दूँगी और फिर इसको चलाऊँगी। और जितना मुझे रस डालना है पनीर में रखना है अभी ही डाल दूँगी और इसको चला दूँगी। और जब इसमें भी एक उबाल आ जाएगा, उबाल आने के बाद ही किसी तीसरे मसाले को ऐड करिए। और अभी देखिए इसका कलर रे, रेड लग रहा है, लेकिन अब जब मैं इसमें मलाई डालूँगी, यानी कि दूध के छाली का मैंने पेस्ट बनाकर मैं धीरे धीरे डाल रही हूँ और चलाते जा रही हूँ। अगर मैं छोड़ दूँगी तो ये फट जाएगा, इसीलिए इसको उबाल आने तक बिल्कुल चलाते रहिए। बिल्कुल बेसन की कढ़ी का कढ़ी वाला रूल है इसमें। और इसको चलाते चलाते ये फिर से उसी तरह येलो दिखने लगेगा, रेड से हटकर ये येलो दिखने लगेगा। और इसमें जब उबाल आ जाए तो इसको उबलने दीजिए और अच्छे से जब ये पक जाए अच्छी तरह से, वो बटर तेल वगैरह किनारे किनारे छोड़ने लगे, तब आपको इसमें धीरे धीरे पनीर का टुकड़ा डाल देना है। ये देखेंगे आप पूरी तरह से मेरा ये मसाला तैयार हो गया है। तो मैं इसमें पनीर का टुकड़ा डाल दूँगी और इसको अच्छे से चला दूँगी। इसको और भी 10 मिनट के अंदर, यानी सात से नौ मिनट तक या पाँच से आठ मिनट तक इसको और भी पकने दीजिए। और इस तरह इसको देखिए, आप देख कर ये देखिए कितना यमी लग रहा है और इतना टेस्टी बनता है इस तरह से बनाने पर। और जितना भी आपने प्याज डाला है, मैंने जो भी प्याज दिखाया, अगर उसमें आप और भी दो प्याज डाल देते हैं ग्रेवी अधिक बनाने के लिए, तो ये बटर वगैरह जो है प्याज के स्वाद को दबा देता है। काफ़ी टेस्टी बना था पनीर की सब्ज़ी, आप देख ही रहे हैं। तो मैं अभी पनीर की सब्ज़ी बनाकर और किचन में बर्तन वगैरह तो नहीं है, लेकिन आटा वगैरह मिला कर रख दूँगी, सब्ज़ी को ढक के रख दूँगी। और लगभग अब जो है छः सवा छः बजा है तो और भी कुछ काम इस बीच निपटा लूँगी और जब सात बजेंगे तो फिर मैं एक नए चीज़ के साथ आपसे मिलने वाली हूँ। तो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और ये देखिए जब सब्ज़ी में उबाल आ गया, फाइनली बन गया, तो ऊपर से और भी मैंने एक स्लाइस बटर डाल दिया। ये मेल्ट हो जाएगा तो और भी टेस्टी बनेगा ये पनीर की सब्ज़ी। और इस तरह से ये सब्ज़ी मेरी तैयार हो गई। तो ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये सब्ज़ी देख कर कैसा लगा। खिला तो मैं नहीं सकती हूँ, आप कहाँ हो मैं कहाँ हूँ। तो चलिए अब मिलते हैं आपसे इसके बाद।
तो dear अभी मैं आपको दिखाऊंगी, मैंने जब आप लोगों को ब्लाउज का पीस दिखाया था, काफ़ी सारा कलर था और ये पहले का ही था, इसको मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया था। ये ब्लू कलर का ब्लाउज पीस था, इसको मैंने शेयर नहीं किया था, इसको मैंने अभी अभी बनाया है और इसको यहाँ तक जो बाजू का चल रहा है अभी आजकल, पहले भी ये चल रहा था, अब फिर से शुरू हो गया। यानी कि पहले जिसको बेल बटन कहते थे, जो एक्ट्रेस लोग पहनती थी, मैक्सिमम नीतू सिंह जो है वो बहुत अधिक पहनती थी, आज इसको प्लाजो कह के लोग यूज कर रहा है। स्ट्रेट पैंट को आप स्ट्रेट या नैरो प्लाजो कह के यूज कर रहे हैं अभी। तो ये बाजू वाला मैंने बनाया था ये, और काफ़ी प्यारा बना था, बना है ये ब्लाउज। अभी इसको मैंने पूरी तरह से कंप्लीट नहीं किया हुआ है। मैं सब में ये बेल्ट वाला बनाती हूँ, इसका फिटिंग काफ़ी अच्छा आता है। और पीछे में मैंने इस तरह से ये डिज़ाइन डाला हुआ है और ये डिज़ाइन जो है अभी कंप्लीट नहीं किया है। ये यहाँ पर सुई धागे का काम है, सुई धागे से काम, इसमें मोती लगाना है, लेकिन मैं मार्केट नहीं जा रही हूँ क्योंकि अभी दीपावली छठ को लेकर के ये छोटी मोटी चीज़ें अभी मिलेगी नहीं। और इसमें आ, मैंने इसको पहन के देखा था, मैंने सोचा था इसमें रस्सी लगाऊंगी, पीछे लटकन लगाऊंगी, लेकिन ये मैंने बिल्कुल कम काटा हुआ था, ये गला बिल्कुल कम काटा था, तो ये नीचे गिर नहीं रहा है, बिना रस्सी का भी ये खूबसूरत लग रहा है। तो ये ब्लाउज मैंने बनाया था और ये जो ब्लाउज है इस साड़ी का है, इस साड़ी का है ये ब्लाउज, साड़ी भी काफ़ी प्यारा है। तो आप, मैं अभी आपको स्क्रीन पर यहाँ पर लगाऊंगी। बरसात में मैंने ये साड़ी पहना था, इस बरसात में नहीं, पिछले बरसात में, तो उसमें इस गोल्डन कलर का ब्लाउज पहना था और उस पर भी ये काफ़ी खिल रहा था। तो सोचिए मैं तब से एक साल के बाद में बना रही हूँ। मैं ब्लाउज रख लेती हूँ, लेकिन अभी तो लग रहा है लगातार बना लूँ, लेकिन देखती हूँ संभव हो पाता है कि नहीं। तो ये इसका ब्लाउज है। और अभी जो मैं बनाने जा रही हूँ, ये मैं आपको अभी जो आप ये सूट देख रहे हैं, ये सिल्क का सूट है। ये जो सूट है आपको दिख रहा होगा, क्योंकि इधर विंडो है, मैं इधर फेस करके बैठी हूँ, हो सकता है कि थोड़ा आपको साफ नहीं दिखता हो। ये देखेंगे ये सिल्क का सूट है और ये अभी सिला हुआ नहीं है, डिज़ाइन इस तरह से है। ये देखेंगे ये सिला हुआ नहीं है, इस तरह से है, पीछे इसका प्लान है। तो इस सूट को मैं, मुझे बनाना है, तो इस पर जो पैजामा का कपड़ा था उसको मैंने सोचा कि प्लाजो बनाऊं, तो रात में मैंने इसकी कटिंग की हुई है। ये है प्लाजो। तो इसमें लाइनिंग की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चूँकि सूट काफ़ी अच्छा है और जो सूट का कपड़ा अच्छा होता है उसमें आपके पैजामा का कपड़ा थोड़ा कमज़ोर रहता है, तो इसीलिए मैंने सोचा इसमें मैं लाइनिंग डाल दूँ, क्योंकि थोड़ा सा तो देखिए पतला दिख रहा है, डबल लेयर है, उसके बावजूद भी थोड़ा पतला लग रहा है। तो यह ये अस्तर के साथ मैंने इसकी कटिंग कर दी है।
ये देखिए, रात में मैंने इसकी कटिंग की है तो अभी मैं जा रही हूँ इसको पहले इस प्लाजो को देखती हूँ कितना तक, कितना दूर तक सिल पाती हूँ। अगर आप लोगों को मैं ये प्लाजो कंप्लीट करके आप लोगों को पहन के दिखाऊँगी, अगर समझ में आए तो फिर कहिएगा, फिर मैं बिल्कुल इजी मेथड में मेथड से इसका मैं ट्रिक के साथ आपको कटिंग भी बता दूँगी। तो चलिए अब सिलाई थोड़ा कर लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सात बजे का सीरियल शुरू हुआ तो मैं यहाँ पर प्लाजो सिलना सिलने के लिए बैठ गई हूँ और जितना मैं सिल पाऊँगी उतना देर में सिल लूँगी, तब तक वो भी आ जाएँगे, जब तक स्नान वगैरह करेंगे तब तक मैं रोटी वगैरह बना लूँगी। तो सारा काम मैं बिल्कुल समय पर इसी तरह से कर लेती हूँ, अपना एक भी मिनट बर्बाद नहीं होने देती हूँ। और ये जो प्लाजो पैंट मैं स्टिच कर रही हूँ लाइनिंग डालकर, तो लाइनिंग सेट करने का दो तीन तरीका होता है। दो तरीका मैं यूज करती हूँ, काफ़ी यूजफुल होता है। जैसे कि आप क्वार्टर इंच अंदर लाइनिंग रख दीजिए, ऊपर से जो आपका मेन फैब्रिक है उसको वहाँ से फोल्ड करके आप स्टिच अगर करते हैं तो आपका बिल्कुल अच्छे तरीके से लाइनिंग और फैब्रिक अटैच हो जाता है। और यहाँ पर मैं उसी तरह से यूज कर रही हूँ। और आपको ये अभी मैं आसन का पार्ट सिल रही हूँ, प्लाजो के आसन का पार्ट। तो अभी मैं आपको ये सिल कर आपको दिखाऊंगी, आप देखिएगा। क्वार्टर इंच कपड़ा चढ़ाकर आप लाइनिंग पर स्टिच करिए तो आपका बिल्कुल अच्छे से बैठ जाता है। और ये देखेंगे आप इस तरह से बिल्कुल फिनिशिंग सिलाई में आती है। तो इस तरह से अब मैं ये जो लेग्स है उस उस पार्ट का को स्टिच कर लूँगी। आसन हो गया, अब लेग करूँगी, पहले लाइनिंग बैठा लूँगी, फिर पूरे पार्ट को एक एक करके स्टिच करूँगी। तो डियर, उम्मीद करती हूँ आपका, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट कर बताइएगा आपको मेरा मेहनत कैसा लगा। मिलती हूँ मैं आपसे अपने अच्छे से एक अगले ब्लॉग को लेकर। बने रहिए इस चैनल।